गर्मियों में हम में से कोई भी बालों में तेल लगाना नहीं चाहता, लेकिन बालों में तेल लगाना उतना ही ज़रूरी है जितना कि हमारी बॉडी के लिए खाना खाना और पानी पीना। तेल लगाना बेहद ही ज़रूरी है हमारी बालों की ग्रोथ के लिए, क्योंकि जब हम अपने बालों में ऑयलिंग करते हैं तो इससे हमारे हेयर रूट स्ट्रॉन्ग होते हैं, न्यू hairgrowth होनी स्टार्ट होती है, इसलिए हम इसे स्किप नहीं कर सकते। लेकिन बहुत लोग ऐसे भी हैं जिन्हें बालों में तेल लगाने के टाइम पे एक्सट्रीम हेयर फॉल स्टार्ट हो जाती है, या जिनको हेयर फॉल है उनके बाल और भी ज़्यादा टूटने स्टार्ट हो जाते हैं जब भी वो अपने बालों में ऑयलिंग करती हैं, तेल लगाती हैं। इसके बहुत सारे रीज़न होते हैं। आज की वीडियो में आपसे शेयर करने वाली हूँ कि कैसे आपको अपने बालों में हेयर ऑयलिंग करनी है, कौन सा आपको ऑयल अपने बालों पे अप्लाई करना है जिससे कि आपको ऑयलिंग करते टाइम बाल ना टूटे, और किस तरीके से इसे आपको लगाना है जिससे कि आपके बाल घने होने स्टार्ट हो जाए। इसलिए आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल यूजफुल होने वाली है, बिना स्किप के लास्ट तक देखें जिससे कि आपको कंप्लीट जानकारी मिल पाए और आप भी इस रेमेडी को यूज करके अपने बालों की ग्रोथ को बढ़ा पाए, हेयर फॉल को रोक पाए। और यकीन मानिए, जब इस तरीके से आप अपने बालों पे ऑयलिंग करेंगे जैसे मैं आपको बताऊंगी तो आपके बाल नहीं टूटेंगे और जहां भी आपके बाल झड़ गए हैं नए बालों की ग्रोथ होंगी, बाल मजबूत होंगे, बाल जो ग्रे होनी स्टार्ट हो गए हैं वो ब्लैक होनी स्टार्ट हो जाएंगे, बालों में थिकनेस आनी स्टार्ट हो जाएगी, न्यू हेयर ग्रो होंगे और आपके बालों में बहुत ही अच्छी साइन आनी स्टार्ट हो जाएगी। इसलिए जिन्हें भी अपने बालों को मजबूत करना है, चमकदार बनाना है, लंबा भी करना है, तो आज की रेमेडी आप ज़रूर यूज करें। मेरे कहने पे नहीं, आप एक बार करके ज़रूर देखें, इससे आपको हंड्रेड परसेंट फ़ायदा मिलेगा आपके बालों की ग्रोथ के लिए। नाइन्टी परसेंट लोगों को ये समस्या होती है ऑयलिंग करते टाइम उनके बाल और भी ज़्यादा टूटने स्टार्ट हो जाते हैं। अगर आपको भी ये समस्या हो रही है तो आप इस ऑयल को यूज करके देखिए, आपके बाल नहीं टूटेंगे। और मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि दीदी आप कोई ऐसी, अ, हेअर ऑयल बताएं जो कि हम गर्मियों में यूज कर पाए और हमारे बाल जो है लंबे हो पाए। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसा ही इफेक्टिव एक हेअर ऑयल बनाना बताऊंगी जो कि आपके बालों पे मैजिक की तरह काम करने वाली है। इसके लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर लेना है एलोवेरा की लीफ, यानी आपको फ्रेश यहाँ पे एलोवेरा लेनी है। इसे आपको कट करके इसका जो ग्रीन पार्ट है यानी येलो पार्ट है इसे आपको निकाल देना है। अच्छे से आपको इसे क्लीन करके इसे आपको टुकड़ों में काट लेना है जिससे कि ये ऑयल में अच्छे से हम इसे बना पाए। एलोवेरा जो होती है हमारे बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे बालों को रिपेयर करने के साथ ही आपके हेयर रूट को स्ट्रॉन्ग करती है, आपके बालों में नमी बनाए रखने में हेल्प करती है, आपके बालों को नरिशमेंट देती है जिससे कि आपके बाल चमकदार बनते हैं और बाल बहुत ही फास्ट ग्रोथ होती है आपके बालों में। सेकंड चीज़ जो हमें यहाँ पर लेनी है वो है लौंग। बहुत ही कम लोग जानते हैं लौंग हमारे बालों के लिए कितना फ़ायदेमंद है। जितना ही हमारे टेस्ट को बढ़ाती है उतने ही हमारे बालों के लिए कारगर इफेक्टिव रेमेडी है। अगर आपके बाल उम्र से पहले वाइट ग्रे हो रहे हैं, आप चाहते हैं अपने बालों को ब्लैक करना, तो अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगी अपने बालों में तो आपके वाइट ग्रे हेयर ब्लैक होने स्टार्ट हो जाएंगे और जो भी आपके बाल वाइट हो रहे हैं वो नेचुरली ब्लैक हो जाएंगे।
इसलिए लौंग जो होती है हमारे बालों को ब्लैक करने के साथ ही आपके हेयर फॉल को भी रोकती है। ये बहुत ही इफेक्टिव है आपके हेयर फॉल को रोकने के लिए। इसके साथ ही आपके हेयर की ग्रोथ भी करती है, जिससे कि आपके न्यू हेयर ग्रो होने स्टार्ट हो जाते हैं। आपके स्कैल्प को क्लीन रखने में हेल्प करती है, क्योंकि ये एंटीबैक्टीरियल होती है, जिससे कि आपके स्कैल्प में कोई भी अगर समस्या हो रही है तो उसे ये रोक करने में हेल्प करती है। इसलिए आपको अगर बालों में वाइट हेयर, ग्रे हेयर की समस्या है या आपके बालों में हेयर थिनिंग होने लगी है, आपके बालों में बिल्कुल भी मजबूती नहीं है, तो लौंग से आपकी ये सारी समस्या दूर हो जाएंगी। इसलिए हमें यहाँ पर लेना है 10 से 12 यहाँ पे इस ऑयल को बनाने के लिए आप यहाँ पे सरसों का ऑयल, कोकोनट ऑयल, बादाम का ऑयल, तिल का तेल, कोई भी ऑयल यहाँ पे ले सकती हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल है यहाँ पे आप ले लें। मैंने यहाँ पे इस ऑयल को बनाने के लिए सरसों का ऑयल यूज किया है, क्योंकि मैं अपने बालों पे कोकोनट ऑयल, सरसों का ऑयल दोनों यूज करती हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे इसका बेस ऑयल सरसों का ऑयल ही रखा है। इस ऑयल को बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एलोवेरा लीफ को, लौंग को आपको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेनी है। इसका एक आपको पेस्ट बना के रेडी कर लेना है। फिर आपको एक पैन लेना है, इसमें आपको ऑयल को डालना है। हल्का सा जब ऑयल गर्म हो जाए तो आप पेस्ट इसमें डाल दें। 5 से 6 मिनट के लिए इसे आपको कुक करना है। फ्लेम को ऑफ करके आपको ठंडा कर लेना है ऑयल को। इसे आपको ग्लास के कंटेनर में बंद करके रख देना है। ये थी हमारी पावरफुल hairgrowth ऑयल बनाने का तरीका। आगे हम बात करेंगे आपको कैसे अपने बालों पर ऑयलिंग करनी है जिससे कि आपके बाल ना टूटे। तो पहले अच्छे से अपने बालों पे कोम करनी है जिससे कि आपके बालों में कोई भी टेंगल ना रहे। फिर आपको अपने बालों में पार्टीशन करनी है। फिर आपको इसी ऑयल को अपने बालों पे लगाना है। बिल्कुल हल्के हाथों से आपको मसाज यहाँ पे 5 मिनट के लिए करनी है। जिनको भी हेयर फॉल हो रही है तो आप 1 से 2 मिनट के लिए अपने बालों पे मसाज करें। इससे ज़्यादा अपने बालों पे मसाज ना करें, नहीं तो आपके बाल टूटेंगे। और जिनको भी एक्सट्रीम हेयर फॉल हो रही है तो केवल आप इस ऑयल को 1 घंटे के लिए अपने बालों पे लगा कर रहने दें। फिर अपने बालों को अच्छे से आप धो लें। अगर इन बातों का आप ध्यान देंगी तो ऑयलिंग करते टाइम आपके बाल नहीं टूटेंगे। तो बस आपको गर्मियों के टाइम पे इन बातों का ध्यान देना है बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए। और जिनके बाल नहीं झड़ रहे हैं तो आप इसे रात भर के लिए अपने बालों पे लगा कर रहने दें, इससे आपके बालों में कोई भी समस्या नहीं होगी। लेकिन जिनको हेयर फॉल है तो केवल 1 घंटे के लिए ही इसे आपको अपने बालों पे लगाना है। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.